मार्केट के हिसाब से देखा जाए तो ये वीक हमारा काफ़ी अच्छा रहा है, क्योंकि इनिशियल के चार पाँच दिन तो हमें काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रोथ देखने को मिली थी मार्केट के अंदर। एक टाइम पे थोड़ा सा बहुत क्रैश आपको देखने को मिला था, तो मार्केट मोटे मोटे तौर पे आप मान सकते हैं सही रहा है। लेकिन अब एक मेजर क्वेश्चन आता है कि जो इन्वेस्टर है या जो ये क्रैश है ये क्यों आता है, इसके ऊपर थोड़ा सा डिस्कस करते हैं और एक मेंटालिटी समझते हैं कि Retail Investor की ऐसा क्यों होता है। और इसी के साथ साथ एक और क्वेश्चन आता है कि जब अभी क्रैश आया था हमारा वेंसडे वाले दिन दो एक डेढ़ परसेंट के आसपास, तो वो क्यों आया था? क्योंकि एफ I D I के अंदर तो डी I ने खरीदा भी था काफ़ी ज़्यादा, तो नेट तो हम बायर रहे हैं उस समय पे, अगर मैं एफ I D I की बात करूँ, फिर भी सेलिंग क्यों आई है उसके अंदर? तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान होना चाहिए आपके, एक लॉजिकल लेवल पर डिस्कस करने की कोशिश करेंगे इसके अंदर, क्योंकि एक जो Retail Investor है वो सोचता कैसे है। सबसे पहले देखेंगे तो जब भी मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास आती है तो हम सब उस समय पे मार्केट के अंदर निवेश करना चाहते हैं, इन्वेस्ट करना चाहते हैं, क्योंकि हमें पता है कि मार्केट चल रही है और हम सबके अंदर थोड़ी सी ग्रीडीनेस है, ये चीज़ सही है। लेकिन उसके बाद क्या होता है, जब भी मार्केट के अंदर ऐसे वॉलेटाइल आते हैं, मतलब थोड़े से झटके आते हैं मार्केट में, डेढ़ दो परसेंट, पाँच परसेंट, सात परसेंट का करेक्शन जब भी आता है, Bull run वाली मार्केट में आता है, और ये शार्प शार्प फॉल होता है। ऐसा नहीं होता कि पॉइंट फाइव, पॉइंट टू परसेंट ऐसे नहीं गिरेगा, ये सीधे सीधे एक एक डेढ़ डेढ़ परसेंट गिरता है, इसे हम शार्प फॉल कहते हैं। और ये Bull run में इसलिए आता है कि Bull run में शार्प रिकवरी आपको देखने को मिलती है, काफी सारा पैसा इनफ्लो हो रहा होता है मार्केट के अंदर। तो इस समय पे Retail Investor को क्या करना चाहिए और एक कैसा Retail Investor है जो कि इसमें पैसा बनाता है। सबसे पहला Retail Investor को क्या करना चाहिए, Retail Investor को इस समय पे अपने दिमाग को थोड़ा सा फोकस रखना चाहिए और उस जगह पर इन्वेस्ट करना चाहिए जहां पर Retail Investor को ये दिख रहा है कि आने वाले टाइम पे और पैसा बन सकता है। जैसे जब हम बात करते हैं रिस्क रिवॉर्ड रेशियो की, तो उस केस के अंदर जो हमारा रिस्क है वो कहाँ पे इस समय पे ज़्यादा दिख रहा है। मैं एक नॉर्मल Retail Investor की बात करूँ जो चौदह पंद्रह परसेंट का रिटर्न चाहता है इस समय पे म्यूचुअल फंड से। सबसे पहला जो बेस्ट रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिख रहा है हमें, वो दिख रहा है लार्ज कैप के म्यूचुअल फंड्स के अंदर। तो लार्ज कैप का म्यूचुअल फंड के अंदर हमें इस समय पे मेजर पैसा डालना चाहिए जिसको नॉर्मल रिटर्न चाहिए। यहाँ पे हम रिस्क इन्वेस्टर को हटा दे रहे हैं, हम low risk to moderate risk वालों की बात कर रहे हैं। तो लार्ज कैप के अंदर आप जा सकते हो because वहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हमारे फेवर में दिख रहा है। वहाँ पे जो मार्केट है, काफ़ी सारे एक्टिव फंड है जो इस समय पे डिस्काउंटेड प्राइस में है, वो देख सकते हो। इवन काफ़ी सारे स्टॉक हैं, आप वहाँ पर भी जा सकते हो। अब इस मार्केट के अंदर जब भी ये शार्प फॉल आने वाला है तो कैसे इन्वेस्टर इससे निकलने वाले हैं? सबसे पहले वो इन्वेस्टर निकलने वाले हैं जो कि काफ़ी लंबे समय तक बैठे हुए हैं, जो सोच रहे हैं कि भाई पैसा बनेगा और मार्केट ऑल टाइम हाई पे है, लेकिन उनका पोर्टफोलियो नहीं चल रहा है, क्योंकि ये भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है। उस केस के अंदर वो देखते हैं भाई पंद्रह परसेंट बीस परसेंट के रिटर्न बन गए और मार्केट की वजह से जो मेरा म्यूचुअल फंड है वो पाँच सात परसेंट गिर गया एकदम से। तो वो सोचते हैं जितना पैसा बना है उसको निकाल लो, मैं नीचे आकर के इन्वेस्ट कर दूंगा। लॉजिकली ये फिजिबल नहीं है। तो इसी वजह से जब भी मार्केट के अंदर आपको अच्छा खासा Bull run देखने को मिल रहा है और एक आधी परसेंट का करेक्शन है, उस समय पे हमें पैसा डालना है, ना कि निकालना। इसी वजह से जब आपको फॉल देखने को मिला था रिसेंटली वेंसडे की मार्केट के अंदर, तो यही एक मेजर रीजन भी था। क्यों? क्योंकि काफी सारे लोगों ने इंडेक्स के अंदर इन्वेस्ट करा हुआ था। एफ I और डी I की बाइंग को कंपेयर करोगे तो डी I ने काफी ज्यादा खरीदा था, एफ I ने जितना सेल किया था उससे ज्यादा डी I ने खरीदा था। लेकिन प्रॉब्लम क्या आई, जब एफआईआई ने सेल करा तो सब इस समय पे ग्रीडी मोड में है और सबको दिख रहा है मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास है। तो जैसे ही सेलिंग आई थोड़ी सी एफआईआई की साइड से, मार्केट थोड़ा सा करेक्ट हुआ, तो लोगों को ये लगा कि भाई स्टार्टिंग में एकदम से फॉल हुआ है, तो उस फॉल को एस्केलेट कर दिया किसने, Retail Investor ने। कौन से Retail Investor ने उसको थोड़ा सा और बढ़ा दिया? उन रिटेल इन्वेस्टर्स ने जो डायरेक्ट इंडेक्स फंड के म्यूचुअल, जो, जो, जो डायरेक्ट लार्ज कैप के म्यूचुअल फंड या फिर इंडेक्स फंड के अंदर इन्वेस्ट करते। क्यों? क्योंकि तीन चार दिन से मार्केट चल रही थी और हर कोई ये चीज़ गेस कर रहा था कि मार्केट जब गिरेगी तो थोड़ी सी ज़्यादा गिरेगी, तो इसी वजह से डीआईआई ने खरीदा बहुत है, लेकिन जो एक Retail Investor है जिसने डायरेक्ट स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट करा होगा या फिर किसी ने डायरेक्टली म्यूचुअल फंड के थ्रू इन्वेस्ट किया होगा, उसने दबा करके बेचना शुरू करा और इसी वजह से ये जो मार्केट है ये गिर गई। इस समय पे जो हमारी मार्केट है वो ड्रिवन किसके थ्रू है, अगर आप थोड़ा सा और ध्यान लगाओगे यहाँ पे, तो जो मेन मार्केट हमारी ड्रिवन हो रही है वो हो रही है Retail Investor के थ्रू। मतलब आपके मेरे जैसे हजारों लाखों लोग हैं जो कि इस समय पे इन्वेस्ट कर रहे हैं। एफआईआई का पैसा कहाँ से आ रहा है? फॉरेन से आ रहा है। डीआईआई कौन है? Domestic institution, mainly mutual fund वाले, तो वो भी पैसा किसका लगा रहे हैं? वो भी पैसा Retail Investor का ही लगा रहे हैं। तो इस समय पे जो मार्केट चल रही है वो पूरी की पूरी Retail Investor के थ्रू ही ड्रिवन हो रही है। तो जब भी आपका पैसा बनना है, इस समय पे पैसा बनना है और इस समय पे जो ऑपरेटर्स होते हैं, जो एफआईआई होते हैं, वो क्या करेंगे, वो आपको जो अच्छे म्यूचुअल फंड या अच्छे स्टॉक्स है ना, उससे निकालने की भी कोशिश करते हैं। इसी वजह से अगर आप देखोगे जब भी मार्केट Bull run में होती है तो बीच बीच में ना एकदम से झटके मिलते हैं आपको, पाँच परसेंट का करेक्शन, तीन परसेंट का करेक्शन, और हम लोग डर जाते हैं कि भाई क्या करना है, क्या करना है, कि भाई मार्केट तो ऊपर जा रही थी, ऊपर जा रही थी, फिर तीन चार दिन से नीचे की साइड आ रही है। क्यों? क्योंकि उनको अब खरीदने का ऑप्शन नहीं मिल रहा, अब उनको बेचना है, उनको आपको निकालना है। तो वो क्या करेंगे, क्योंकि अगर आप निकलोगे तो उस कंपनी का, उस म्यूचुअल फंड का PE price to earning ratio कम हो जाएगा। तो जब उसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो कम हो जाएगा, इसका ये मतलब है वो स्टॉक या म्यूचुअल फंड उस एक एफआईआई को या उस डीआईआई को सस्ते प्राइस पे मिलेगा। और ये एक नॉर्मल Retail Investor नहीं समझता। क्यों नहीं समझता? जो नॉर्मल Retail Investor ना, वो थोड़ा सा परेशान है, उसने काफ़ी लंबा समय बिता लिया है, बहुत मोटिवेशन मिली है मार्केट में यूट्यूब कर, यूट्यूबर के थ्रू कि भाई पैसा बनता है, पैसा बनता है, पैसा बनता है। दो हज़ार बीस की रैली देख करके वो आ भी गए थे, लेकिन दो हज़ार इक्कीस, बाईस और तेईस, ऑलमोस्ट तेईस हाफ तक पैसा बना नहीं था। थोड़ा सा जब पैसा बनना शुरू हुआ ना, तो उनका पोर्टफोलियो में दिख रहा है पंद्रह बीस परसेंट का अपमूव। अब वो कह रहे हैं कि भाई ये पैसा जाना नहीं चाहिए, बड़ी मुश्किल से बना है। तो इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं। आपने देखा होगा कई बार क्या होता है, जब चटाई होती है या आ, हमारे पायदान होते हैं, मैट होते हैं, उसके अंदर जब मिट्टी निकल काफ़ी ज़्यादा हो जाती है तो हम क्या करते हैं, ऐसे ही झटकते हैं। क्यों झटक रहे होते हैं? ताकि और मिट्टी लग सके उसके ऊपर। जो कमज़ोर मिट्टी होती है, जो ऊपर ऊपर की लगी होती है वो तो निकल जाती है, लेकिन जो जमी हुई मिट्टी होती है वो नहीं निकलती। तो इसी तरीके से आप मान लो मार्केट जब नीचे की साइड आ रही होती है तो जो कमज़ोर Retail Investor होते हैं वो बेच करके निकल जाते हैं कि मैं दोबारा एंट्री करूंगा सस्ते प्राइस पे, लेकिन वो नहीं कर पाते। तो इसी तरीके से आप ये समझो कि मार्केट आपको थोड़ा झटका देगी, थोड़ा टर्बुलेंस आपको मार्केट के अंदर देखने को मिलेगा, लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि आपको बेच करके निकल जाना है।
इससे एक और चीज़ याद आती है, अपॉर्चुनिटी फंड की जो वैल्यू है वो आपको रिसेंटली देखने को मिली है। जो आप सोच रहे होंगे कि मैं इतने दिन से कह रहा हूँ कि भाई थोड़ा पैसा बचाओ, थोड़ा पैसा बचाओ, लमसम की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, वो यही टाइम होता है लमसम करने का, जब भी मार्केट एकदम से दो ढाई परसेंट के आसपास का करेक्शन दिखाती है। तो इसी वजह से अपॉर्चुनिटी फंड जब भी मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रही है, आपका एसआईपी का टाइम आ रहा है, तो उस समय पे एसआईपी अमाउंट थोड़ा सा कम करो और अपना जो अपॉर्चुनिटी फंड है उसको बनाने पे थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करना चाहिए। अगर इस तरीके की मार्केट चलती रहेगी तो आपको डट करके बैठना है। ये एक्चुअली टेस्ट है आपका। देखो, हम ना काफ़ी लंबे समय तक बैठे हुए थे कि हमें मोटिवेशन मिली थी भाई पैसा बनता है, लेकिन जब पैसा बन रहा होता है ना तो हम लोग क्या करते हैं, जहाँ पे पैसा बन रहा होता है, जहाँ पे हमें लगता है कि आने वाले टाइम पे और बन जाएगा, उसको बेचना शुरू कर देते हैं बहुत तेज़ी से कि भाई जितना बना है पहले उसको निकाल लो, दोबारा बात का बाद देखा जाएगा। अभी टाइम है पैसा बनाने का, अभी टाइम है इन्वेस्टेड रहने का, अभी टाइम है जो दो ढाई महीने स्ट्रगल करा है, दो ढाई साल स्ट्रगल करा है, उसका पूरा का पूरा बेनिफिट उठाने का। क्योंकि जो एक डेढ़ साल से स्ट्रगल में है, चाहे आपका म्यूचुअल फंड नहीं चल रहा है, चाहे आपके स्टॉक नहीं चल रहे हैं, या कुछ भी जो भी आपने पोर्टफोलियो लिया है अभी भी ऑल टाइम हिट नहीं करा है उसने, तो अभी इंटरेस्ट रेट कट हुआ नहीं है, अभी सिर्फ बात चल रही है। और बात चलने से अगर इतनी तगड़ी रैली आपको देखने को मिल रही है तो रियल लेवल पे जब इंटरेस्ट रेट आपको कट होते हुए दिखेंगे तो सोचो क्या होने वाला है मार्केट के अंदर। अगर आप हिस्ट्री भी उठा करके देखते हो तो नॉर्मली क्या होता है, ऑब्वियसली मार्केट डिस्काउंट करती है न्यूज़ को, तो फर्स्ट टाइम जब वो चीज़ हैपन होगी होगी मार्केट के अंदर जब होगी तो एग्जैक्टली उतना बेनिफिट आपको नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि उससे पहले न्यूज़ फ्लो के थ्रू लोगों को पता चल गया लोग इन्वेस्टेड हैं। तो आप ये भी मत सोच करके होल्ड करना कि भाई मार्केट में जब पहला कट आएगा तब मैं इन्वेस्ट करूंगा, क्योंकि जो रैली दिख रही है ना ये उस वजह से दिख रही है। अब आप कहते हो कि भाई मैंने मैक्सिमम पैसा डाल दिया लेकिन मेरा पोर्टफोलियो अभी भी नहीं चल रहा है। उस केस के अंदर जब रेट कट पहला हिट करेगा ना मार्केट को, पहला दूसरा तीसरा, रेवेन्यूज एकदम से बढ़ने लगेंगे, तो जो मैक्सिमम ग्रोथ आने का टाइम होगा, पहले तो पहले छः महीने में आ चुका है, अब छः महीना थोड़ा सा स्लो रहने वाला है स्टार्टिंग वाले, जब एक या दो रेट कट आएंगे उससे जो इंडस्ट्री के रेवेन्यूज पे फर्क पड़ेगा, उससे आपको एकदम से ट्रिगर होता हुआ थर्ड Bull Run देखने को मिलेगा, थर्ड फेज देखने को मिलेगा Bull Run का, जो कि नेक्स्ट ईयर के जून जुलाई अगस्त के आसपास देखने को मिलेगा। लेकिन क्या मैं जून जुलाई अगस्त में डालूं पैसा? नहीं, Bull Run के अंदर ओवरऑल को आपको राइड करना है। तो नीचे से जो एसआईपी चल रही है, आपको सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान इसीलिए कहते हैं कि बेस्ट होता है कि नीचे से जो राइड आप चल रही है उसको फॉलो करो, मैक्सिमम पैसा डालना है, अभी भी जो भी है मैक्सिमम पैसा डालना है, जैसे ही डिप मिले वहां पे डालना है, because अभी शुरुआत है। पैसा सिर्फ वो बनाने वाला है जिसने छः महीने पहले से डालना शुरू करा था और जो आने वाले तीन चार महीने तक और डालेगा। उसके बाद तो लोग राइड कर रहे होंगे, उसके बाद तो जितने भी अच्छे स्टॉक या फिर म्यूचुअल फंड होंगे उसके अंदर पैसा बन रहा होगा। तो झटके आते रहेंगे, अभी पैसा बनेगा भी, थोड़ा पोर्टफोलियो आपको तीन चार परसेंट ऊपर दिखेगा और एकदम से वो पोर्टफोलियो आपको वापस से तीन चार परसेंट डाउन दिखेगा। लेकिन हिस्ट्री ने प्रूव करा है कि अगर आप टिके हुए हो तो आपका पैसा बनता है। इवन मैं एक डेडिकेटेड वीडियो लेके आने वाला हूँ कि भाई हिस्ट्री में आपको दिखाया है कि पूरे Bull_run के अंदर एक या डेढ़ महीना ऐसा होता है जो अगर आप मिस कर दोगे, जहाँ पे आपने इन्वेस्ट नहीं करा हुआ, तो आपके ओवरऑल रिटर्न में से पाँच से छः परसेंट का डिस्काउंट आता है। तो इसीलिए जब हम बात करते हैं ना लगातार इन्वेस्टेड रहना है, एटलीस्ट आपका फिफ्टी सिक्सटी परसेंट हर मार्केट के अंदर इन्वेस्टेड रहना चाहिए, क्योंकि वो जो एक डेढ़ महीना है किसी को नहीं पता वो कौन सा होने वाला है, लिटरली किसी को नहीं पता। हम सब यहाँ पे अजम्पशन गेम खेल रहे हैं, प्रोबेबिलिटी हमारी चल रही है कि कौन सा वो मंथ है जहाँ पे मैक्सिमम रिटर्न आपके बनेंगे। तो इसी वजह से जब हमें चीज़ें दिख रही हैं तो शायद शायद किसी ने दो हज़ार बीस में मिस कर दिया हो, क्योंकि उस समय पे इंटरनेट इतना ज़्यादा नहीं था, बाजार ने कभी इतना पैसा बना करके नहीं दिया था, या किसी ने उससे पहले वाला टाइम मिस कर दिया है। ये वाला टाइम मिस मत करना, क्योंकि ये ऑन ग्राउंड है। इस समय पे स्किन इन द गेम है सबका। इस समय पे झटके आएंगे तो लूज नहीं होना, मार्केट को ग्रिप से पकड़ना है और सिर्फ वही पैसा बनाने वाला है जो टिका रहेगा। तो इन्वेस्ट करते रहो, लगे रहो मार्केट के अंदर। कोई कुछ भी बोले कि भाई मार्केट में ये दिक्कत है, आ, क्योंकि ये न्यूज़ फ्लो भी बहुत आने वाले हैं। <laughs> न्यूज़ फ्लो आपके बहुत दिखेंगे कि भाई मार्केट में ये दिक्कत है। जैसे कुछ टाइम पहले कोविड का आ गया था, फिर आ गया था एस एन पी फाइव हंड्रेड बर्बाद हो जाएगी, यूएस डेट हमारा आउट ऑफ हैंड जा रहा है। ये सारी चीज़ें ना ऑलरेडी हो चुकी हैं। ये ज़बरदस्ती की चीज़ें हैं जिसको दिखा करके मार्केट को गिराने की कोशिश की जाती है, सेंटीमेंट थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश की जाती है, जो कि ज़्यादातर लोग नहीं कर पाते। तो इस समय पे नॉलेज है, काफ़ी ज़्यादा नॉलेज है, लोगों को देखो, सुनो, जब थोड़ा नेगेटिव फील करो, सुनो चीज़ों को, समझो चीज़ों को, विश्वास करना है, एक ट्रस्ट होता है ना, जब आपको पता है कि आप दस साल के लिए रुके हुए हो तो ट्रस्ट करो तो पैसा बनेगा। अगर आप इस समय पर छोड़ के निकल जाओगे तो ऐसी अपॉर्चुनिटी आप मिस करोगे जो शायद आपको दोबारा देखने को नहीं मिलेगी। अगर आप इंडियन इन्वेस्टर हो तो आप एक गोल्डन फेज के अंदर आए हो इंडिया के, जहाँ पे इंडिया शायद नेक्स्ट बिग थिंग बन भी जाए, और नेक्स्ट बिग थिंग मैं कहता हूँ ना भी बने किसी भी रीज़न से, तो जो फाइनेंशियल सेक्टर है, आईटी सेक्टर है, कंज्यूमर सेक्टर है, ये एक्चुअली नेक्स्ट बिग थिंग बनने ही वाला है, क्योंकि ये सारी की सारी चीज़ें हमारे फेवर में काम कर रही है। हम यंगेस्ट पॉपुलेशंस में से आते हैं, सबसे बड़ी पॉपुलेशन में से आते हैं, एक्टिव हम काफ़ी ज़्यादा हैं, एजुकेशन के ऊपर काफ़ी चीज़ें ग्रो हो रही हैं, पॉलिटिकल थोड़े से स्टेबल होते हुए हम जा रहे हैं, पॉलिसीज़ थोड़ी सी अच्छी बन रही है, नए बिजनेसेस के प्रेफर के लिए हम काफ़ी अच्छा एनवायरनमेंट बना रहे हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हमारे फेवर में है इस समय पे, इस पीरियड पे। अगर आपने पैसे बना लिए तो आपकी जो नेक्स्ट एक से दो जनरेशन होगी वो उतना भी पैसा, वो इतना पैसा बना लोगे आपकी नेक्स्ट इस एक से दो जनरेशन भी आपकी काफ़ी अच्छा से सर्वाइव कर पाएगी। और अगर आपने नहीं बनाया तो जैसे हम आ, कहते हैं कई बार अपने बड़ों को कि भाई आपको सौ पे इन्वेस्ट कर देना चाहिए था एम आर एफ में, पैसा बन जाता, वो लोग भी आपको सेम ही चीज़ बोलने वाले हैं। सो टिके रहो। ये थोड़ी मोटिवेशनल वाली टाइप की वीडियो होगी, बट मुझे लगता है कि ज़रूरी है, क्योंकि इस चीज़ की कमी है मार्केट के अंदर, लोग इस पे बात नहीं कर रहे, तो टिके रहना ज़रूरी है। सो वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.